जय माता दी दोस्तों, Gharelu Khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, ahoi ashtami का व्रत हर साल कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को रखा जाता है। इसे ahoi athe के नाम से भी जानते हैं। इस दिन पूरा दिन भर निर्जला व्रत रखकर माताएं रात को तारों को अर्घ देकर अपना व्रत खोलती है। ahoi ashtami का व्रत करने से संतान की रक्षा होती है, स्वयं ahoi माता करती है संतान की रक्षा। इसके अलावा यह व्रत निसंतान महिलाएं भी संतान प्राप्ति की कामना से रखती है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ahoi ashtami vrat वाले दिन तारों को देखने का शुभ समय क्या होगा और पूजा का शुभ मुहूर्त क्या होगा, व्रत के क्या नियम है और इस दिन क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। ahoi ashtami vrat से जुड़ी संपूर्ण जानकारी आज इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोग को देंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए और Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल बटन को प्रेस कर लेंगे। इससे यह होगा कि आने वाले इसी तरह के सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएंगे। सबसे पहले बता दें कि साल 2024 में ahoi ashtami का व्रत 24 अक्टूबर को रखा जाएगा। अष्टमी तिथि की शुरुआत 24 अक्टूबर को प्रातःकाल एक बजकर एक मिनट पे हो रही है और अष्टमी तिथि की समाप्ति 25 अक्टूबर को प्रातःकाल एक बजकर अंठावन मिनट पे होगी। उदया तिथि के अनुसार इस साल ahoi ashtami का व्रत 24 अक्टूबर दिन गुरुवार को ही रखा जाएगा। बात करें इस दिन पूजा का शुभ मुहूर्त क्या होगा, तो ahoi ashtami की पूजा का शुभ मुहूर्त 24 अक्टूबर को शाम पाँच बजकर बयालीस मिनट से लेकर छः बजकर उनसठ मिनट तक रहेगा। इसके अलावा आपको बता दें कि इस दिन तारों के निकलने का शुभ समय शाम छः बजकर छः मिनट पर रहेगा। इस दिन चंद्रोदय का समय रात ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर रहेगा। चलिए जानते हैं ahoi ashtami के दिन क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले बात करते हैं कि इस दिन भूल कर भी आपको कौन से कार्य नहीं करना है। ahoi ashtami पर क्या ना करें। ahoi ashtami पर नुकीली चीज़ें जैसे चाकू, ब्लेड, सुई आदि का प्रयोग नहीं करना चाहिए, यह अपशगुन माना जाता है। ahoi ashtami पर पेड़ पौधे नहीं काटने चाहिए या कोई ज़मीन से जुड़ा कार्य नहीं करना चाहिए। कोई ज़मीन से जुड़ा कार्य नहीं करना चाहिए क्योंकि यह व्रत प्रकृति, संतान और जीवन से जुड़ा है, इसलिए इस दिन प्रकृति के साथ कोई छेड़छाड़ ना करें। ahoi ashtami के दिन तुलसी के पौधों को छूने की मनाही होती है। इस दिन तारों को अर्घ देते समय तांबे के बर्तन का इस्तेमाल ना करें। ahoi ashtami के दिन भोजन में प्याज, लहसुन का प्रयोग भूल कर भी नहीं करना है। इसके अलावा ahoi ashtami के दिन अपने या फिर किसी और भी दूसरे बच्चों को बिल्कुल भी ना मारे और ना ही डांटे, क्योंकि यह व्रत बच्चों के लिए रखा जाता है। ऐसा करने से अहोई माता रुष्ट हो जाती हैं। चलिए जानते हैं कि इस दिन क्या करना चाहिए। तो इस दिन आपको बताया कि निर्जला व्रत रखना है ahoi ashtami का, और बिना तारों को देख अर्घ दिए और बिना तारों को देखे भोजन नहीं करना है। तारों को अर्घ देने के बाद ही भोजन करना है और भोजन भी पक्का भोजन करना है, कच्चा भोजन नहीं करना है। इस दिन सास के लिए बायना जरूर निकालना है और उनका पैर छूकर आशीर्वाद जरूर लेना चाहिए। इसके अलावा आपको बता दें कि ahoi ashtami के दिन पुराने करवे का ही इस्तेमाल किया जाता है, जो आपने करवा चौथ व्रत वाले दिन किया है। इस दिन ahoi ashtami व्रत वाले दिन अहोई माता की व्रत की कथा का श्रवण अवश्य करना चाहिए और कथा सुनते समय हाथ में अनाज के दाने अवश्य लेना चाहिए। उसके बाद वो अनाज के दानों को किसी चिड़िया या गाय को खिला देना चाहिए। आज के दिन अहोई माता की पूजा करते समय अपने पास बच्चों को अवश्य बैठाएं और जो आपने अहोई माता को भोग लगाया है वो बच्चों को अवश्य खिलाना चाहिए प्रसाद के रूप में। किसी निर्धन व्यक्ति को आज के दिन दान अवश्य करें।
उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.